नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar के अब तक की बड़ी खबरों को। भाजपा ने IPS अधिकारी Vinay tiwari को quarantine किए जाने के पीछे आदित्य ठाकरे का बताया हाथ। Bihar से मुंबई Sushant Singh Rajput के मामले में तहकीकात करने पहुंचे IPS अधिकारी Vinay tiwari को quarantine किए जाने के बीच में लगातार Bihar पुलिस और मुंबई पुलिस एक दूसरे के आमने सामने खड़ी है। वहीं भाजपा ने अब इस मामले को लेकर आदित्य ठाकरे को जिम्मेदार ठहराया है। मिली जानकारी के अनुसार Sushant Singh Rajput के मामले में सीबीआई ने मामला दर्ज करके जांच शुरू कर दी है, जिसके बाद अब Sushant Singh Rajput को इंसाफ मिलने की उम्मीद जताई जा सकती है। वहीं दूसरी तरफ IPS अधिकारी Vinay tiwari को quarantine किए जाने के पीछे उन्होंने आदित्य ठाकरे के होने की बात का दावा किया है। उनका कहना है कि IPS अधिकारी Vinay tiwari को आदित्य ठाकरे के कहने पर ही बीएमसी ने quarantine किया है। महाराष्ट्र सरकार मुंबई पुलिस के सबूतों को मिटाने और तथ्यों से छेड़छाड़ करने की चर्चा कर रही है। बेकार हरकतों के लिए महाराष्ट्र सरकार मुंबई पुलिस की जितनी निंदा की जाए उतनी कम है। Bihar की नौ नदियां पहुंची लाल निशान के ऊपर। Bihar में बाढ़ से परेशानी लगातार बढ़ती जा रही है। Ganga सहित नौ नदियां अब लाल निशान के ऊपर बह रही है। Buxar से Kahalgaon तक तीन से बारह सेंटीमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है। Patna में ही आनंदी लाल निशान से मात्र छियालीस सेंटीमीटर नीचे है। वहीं Kahalgaon में नदियां लाल निशान को पार कर चुकी है। इस बीच गंडक और Kosi का Discharge भी Nepal में हुई बारिश के कारण बढ़ गया है। Nepal से जलग्रहण क्षेत्र में बारिश के कारण Kosi का Discharge गुरुवार को बरहा क्षेत्र में एक दशमलव तीन शून्य से बढ़कर एक दशमलव छह दो और Barrage पर एक दशमलव छह छह लाख घनसेक दर्ज किया गया है। वहीं वाल्मीकि नगर Barrage पर दर्ज किए गए Discharge में एक दशमलव सात दो लाख घनसेक तक पहुंच गया है। Kosi, बलतारा और कुर्सेला में लाल निशान के ऊपर बह रही है। गंडक भी डुमरिया घाट में लाल निशान से ऊपर बढ़ रही है। बूढ़ी गंडक रोसड़ा रेल पुल के पास कुछ नीचे उतरी है। वहीं बीते कुछ दिनों से यहां लाल निशान से तीन दशमलव चार तीन मीटर ऊपर बह रही है। समस्तीपुर रेल पुल के पास लाल निशान से यह नदी दो दशमलव दो दो मीटर ऊपर है। Bihar की बेटी गगनदीप सिंह ने Sushant Singh Rajput को न्याय दिलाने का दिया आश्वासन। देश की सबसे हाई प्रोफाइल मामलों में से एक Sushant Singh Rajput को न्याय दिलाने का जिम्मा मुजफ्फरपुर की जांच की गगनदीप सिंह गंभीर को मिला है। गगनदीप सिंह साल दो हज़ार चार के गुजरात कैडर के IPS रह चुकी है। वहीं उन्होंने इससे पहले भी कई मामलों की जांच कर चुकी हैं। गगनदीप फिलहाल सीबीआई के डीआईजी के पद पर तैनात है। वहीं Sushant Singh Rajput के मामले में उन्होंने न्याय दिलाने का आश्वासन दिया है। वहीं दूसरी तरफ Sushant Singh Rajput के मामले में आर्थिक पहलू की जांच कर रहे प्रवर्तन निदेशालय ने रिया की संपत्ति को खंगालना शुरू कर दिया है, जिसके तहत गुरुवार को Sushant Singh Rajput के लिव इन पार्टनर और साथ में दोस्त सैमुअल मिरांडा से पूछताछ की गई है। जानकारी के मुताबिक रिया की संपत्ति को लेकर दर्जनों सवाल जवाब किए गए हैं। रिया को भी पूछताछ के लिए ईडी ने समन भेज दिया है। Bihar में कोविड 19 की वजह से जज की गई जान। Bihar में कोविड 19 संक्रमितों की संख्या में लगातार वृद्धि देखी जा रही है। वहीं संक्रमितों की जान गंवाने की संख्या भी बढ़ती जा रही है। वहीं इसी बीच Patna व्यवहार न्यायालय के न्यायाधीश की भी जान चली गई है। Patna सिविल सर्जन कार्यालय के अनुसार Patna एम्स में गुरुवार की शाम Patna व्यवहार न्यायालय के परिवार न्यायालय के प्रधान न्यायाधीश हरीश चंद्र श्रीवास्तव की जान चली गई है। न्यायाधीश श्रीवास्तव अन्य बीमारियों से भी परेशान चल रहे थे। वहीं मार्च में पूर्णिया में स्थानांतरण के बाद Patna आए थे। बुधवार को उनकी तबीयत खराब हुई थी, जिसके बाद उन्हें भर्ती कराया गया था। वहीं गुरुवार की शाम उनकी जान चली गई।
Bihar में एक बार फिर से शुरू होगा स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने का काम। Bihar में एक बार फिर से स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने का काम शुरू करवाया जा रहा है। कोविड 19 के इस माहौल के बीच यह काम चार महीने से बंद पड़ा था, लेकिन अब कोविड 19 से बचाव करते हुए स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने का काम शुरू किया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार अब तक Bihar में इक्यावन हजार स्मार्ट मीटर लगाए जा चुके हैं। कंपनी की यह कोशिश है कि आने वाले दो साल में अठारह लाख से ज्यादा स्मार्ट बिजली मीटर लगा दिए जाए। वहीं खबरों के अनुसार Bihar में बिजली कंपनी के इंजीनियर स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर लगाने में दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं। वहीं कोविड 19 के इस माहौल के बीच स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की प्रक्रिया को धीमा कर दिया गया है, मगर अब एक बार फिर से बचाव के साथ घर घर में स्मार्ट मीटर लगाने का काम शुरू किया जाएगा। आपको बता दें, नियमानुसार मीटर लोगों के दरवाजे पर ही लगाया जाएगा ताकि कंपनी बिना किसी संपर्क में आए मीटर लगाने का काम आसानी से करवा सके। Bihar पुलिस की IPS अधिकारी Vinay tiwari को बीएमसी ने कुछ शर्तों के साथ quarantine से रिलीज करने का जारी किया आदेश। Sushant Singh Rajput के मामले में जांच करने मुंबई पहुंचे Bihar IPS अधिकारी Vinay tiwari को quarantine कर दिया गया था। हालांकि अब Bihar पुलिस की तरफ से लगातार पत्र जारी करने के बाद बीएमसी ने उन्हें छोड़ने का फैसला सुनाया है, जिसके बाद आज Vinay tiwari वापस Patna लौट सकते हैं। फिलहाल बीएमसी ने Vinay tiwari को quarantine से मुक्त कर दिया है और उन्हें 8 अगस्त से पहले मुंबई छोड़ने का आदेश भी दे दिया है। वहीं बीएमसी द्वारा रिलीज किए जाने पर Vinay tiwari ने कहा है कि बीएमसी ने मुझे टेक्स्ट मैसेज के जरिए जानकारी दी है कि मैं बाहर जा सकता हूं, मैं अब Patna जाऊंगा क्योंकि अब Sushant Singh Rajput के मामले को सीबीआई के हाथों में सौंप दिया गया है, तो ऐसे में IPS तिवारी का मुंबई में रहने का कोई काम नहीं है। 40 साल की उम्र में भोजपुरी एक्ट्रेस ने ली अपनी जान। फिल्म इंडस्ट्री और टीवी इंडस्ट्री के कई कलाकार पिछले कुछ दिनों से लगातार अपनी जान ले रहे हैं। वहीं Sushant Singh Rajput और दिशा के बाद अब बीते दिन समीर शर्मा ने भी अपनी जान ले ली थी। वहीं वहीं इसी बीच भोजपुरी एक्ट्रेस अनुपमा पाठक की भी जान लेने की खबर सामने आई है। मीडिया हाउस की एक रिपोर्ट के अनुसार उन्हें अपने फ्लैट में पंखे से लटका देखा गया है। अनुपमा की बॉडी उनके मुंबई के दहिसर स्थित घर में लटकी पाई गई है। अनुपमा ने यह कदम उठाने के पहले सोशल मीडिया पर लाइव आकर अपने फैन से रूबरू भी हुई थी। हालांकि खबरों के अनुसार अनुपमा के फ्लैट पर एक नोट भी मिला है, जिसके तहत उन्होंने यह कदम उठाने के दो कारण बताए हैं, जिसमें उन्होंने लिखा है कि मैंने एक दोस्त की रिक्वेस्ट पर मलाड की विश्व प्रोड्यूसर कंपनी में दस हजार रुपए निवेश किए थे। कंपनी ने मेरे पैसे दिसंबर दो हजार उन्नीस में वापस करने थे, लेकिन कंपनी मेरा पैसा वापस करने में आनाकानी कर रही है। आपको बता दें, अनुपमा Bihar के पूर्णिया जिले की रहने वाली थी। Tejaswi yadav ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar को एक बार फिर से लिया निशाने पर। नेता प्रतिपक्ष Tejaswi yadav आए दिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar को निशाने पर लेते रहते हैं। इसी क्रम में आज सुबह सुबह नेता प्रतिपक्ष Tejaswi yadav ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री Nitish Kumar को निशाने पर लिया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट कर भोजपुरिया अंदाज में सरकार को घेरा है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा कि केतना दुख के बात बा कि Bihar के किसान भाई लोग के सरकार से गुहार लगा के खातिर डूबल खेत में वीडियो बनाने के परता। पाँच लाख हेक्टेयर भूमि में खड़ी फसल बाढ़ में डूब गईल बा। हम सरकार से मांग करल रही बानी जा कि तुरंत मुआवजा देकर क्षतिपूर्ति करल जाए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Bihar में बाढ़ से किसानों को हुए नुकसान को लेकर Tejaswi yadav उनके पक्ष में कई दिनों से खड़े नजर आ रहे हैं। Tejaswi yadav ने इसके लिए एक वीडियो भी ट्वीट किया है, जिसमें किसान पानी में खड़े होकर सरकार से मदद की मांग कर रहे हैं। Bihar में सभी शिक्षकों को Vidya Vahini app डाउनलोड करना हुआ अनिवार्य। Bihar राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ाने वाले सभी शिक्षकों को अपने मोबाइल में अब Vidya Vahini app डाउनलोड करना अनिवार्य कर दिया गया है। इस ऐप को शिक्षा विभाग के सहयोग से बंद के दौरान ही शिक्षा राज्य पाठ्यपुस्तक निगम लिमिटेड ने बनाया है। वहीं नियमित तौर पर संचालित हो रहा है। निगम के एमडी और प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने भी सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को आदेश जारी कर दिया है ताकि वो अपने अपने जिलों के सभी शिक्षक को अनिवार्य रूप से इस ऐप को डाउनलोड करने का निर्देश जारी कर सके। साथ ही सरकारी स्कूल में नामांकित छात्रों को भी इस ऐप के माध्यम से पढ़ाई के लिए प्रोत्साहित करने का निर्देश दिया गया है। Sushant Singh Rajput मामले में Bihar सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया हल्फनामा। Sushant Singh Rajput के मामले में Bihar सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एक हल्फनामा दायर किया है, जिसमें कहा गया है कि रिया चक्रवर्ती द्वारा दायर की गई स्थानांतरण याचिका गलत है और इसे बरकरार नहीं रखा जा सकता। हल्फनामे में कहा गया है कि राज्य सरकार के पास इस मामले की जांच करने का अधिकार क्षेत्र है। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिनों रिया चक्रवर्ती की ओर से दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट की न्यायमूर्ति ऋषिकेश राय की पीठ ने मामले को ट्रांसफर किए जाने की मांग पर सभी पक्षों को तीन दिन के भीतर जवाब देने के लिए कहा था। इस दौरान कोर्ट ने कहा है कि अभिनेता के जाने के मामले में सच्चाई सामने आनी चाहिए। कोर्ट ने साफ तौर पर कहा कि बावजूद इसके कि मुंबई पुलिस की पेशेवर प्रतिष्ठा अच्छी है, Bihar पुलिस ऑफिसर को quarantine करने का संदेश अच्छा नहीं गया है। एक सप्ताह बाद फिर से मामले की सुनवाई होगी। इस मामले में Bihar सरकार ने अपनी तरफ से हल्फनामा इसी को ध्यान में रखते हुए दायर कर दिया है। Bihar में बाढ़ प्रभावित लगभग साढ़े चार लाख प्रभावितों के खाते में भेजे गए छह छह हजार रुपए। बाढ़ प्रभावित चार लाख पचास हजार एक सौ तैंतीस परिवारों के खाते में छह हजार की सहायता राशि भेजी गई है। यह राशि कुल दो सौ सत्तर करोड़ रुपए की है। शेष बाढ़ प्रभावित परिवारों के खाते में राशि भेजने का काम लगातार करवाया जा रहा है, जिसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। आपदा प्रबंधन विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बाढ़ प्रभावितों की मदद के लिए सरकार ने राशि जारी कर दी है और लगभग सभी के खातों में भेज दी गई है। उन्होंने कहा है कि प्रभावित परिवारों के खाते में राशि भेजने के लिए उनके मोबाइल नंबर पर एसएमएस से इसकी सूचना भेज दी जाएगी। वहीं अब राज्य के 16 जिलों के 124 प्रखंड के ग्यारह सौ अट्ठासी पंचायत की उनहत्तर लाख आबादी बाढ़ से प्रभावित है। एनडीआरएफ की टीम और दूसरे प्रशासनिक पदाधिकारी कर्मियों के माध्यम से राहत और बचाव कार्य करवाए जा रहे हैं। अलग अलग जिलों में अभी चौदह सौ दो सामुदायिक किचन चलाए जा रहे हैं, जिसके माध्यम से जिसके माध्यम से दस लाख तीस हजार लोगों को भोजन करवाया जा रहा है। इसी तरह राहत शिविर भी चलाया जा रहा है, जहां पर बारह हजार दो सौ लोग रह रहे हैं। Bihar में एक और जिले के एसपीआई कोविड नाइन्टीन की चपेट में। Bihar में कोविड नाइन्टीन का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। बीते दिन Bihar में कोविड नाइन्टीन की कुल मिलाकर तीन हजार चार सौ सोलह नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद में Bihar में दस जिले ऐसे हैं जहां मरीजों की संख्या सौ से ज्यादा पाई जा रही है। राजधानी Patna में हालात सबसे ज्यादा खराब है। वहीं जमुई के एसपी भी कोविड नाइन्टीन की चपेट में आ चुके हैं, जबकि पीएमसीएच के एक डॉक्टर और नौ मेडिकल स्टाफ की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, पीएमसीएच में टीबी विभाग के हेड कोविड नाइन्टीन संक्रमित पाए गए हैं, जबकि नौ मेडिकल स्टाफ की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। Bihar में सैंड आर्टिस्ट ने बालू पर बनाया श्री राम लल्ला का मंदिर। पांच अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण का शिलान्यास किया था, जिसको लेकर लोगों में काफी खुशी देखने को मिली और लोगों ने मंदिरों में पूजा अर्चना कर भजन कीर्तन और हवन करके अपनी खुशी व्यक्त की है। वहीं शाम को लोगों ने दीपोत्सव भी मनाया। इस अवसर पर भारत में इस बात के लिए लोगों का खासा उत्साह देखने को मिला। कितने दिनों तक बाद राम जन्मभूमि पर रामलला का एक बड़ा और भव्य मंदिर बनने जा रहा है, इसको लेकर सभी लोग खुश नजर आए। इसी का प्रमाण छपरा में भी देखने को मिला। छपरा के सैंड आर्टिस्ट ने एक बार फिर से अपनी कला का जलवा बिखेरा है। सैंड आर्टिस्ट अशोक कुमार ने बालू पर श्री रामलला का मंदिर उकेरा है। छपरा के सैंड आर्टिस्ट अशोक कुमार ने बताया कि आज हम सबके लिए खुशी का माहौल है, जिसको हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैंने अपनी कलाकारी के माध्यम से ऐसे बालू पर उतार दिया है, अपनी खुशी का इजहार किया है।
युवराज सिंह ने करियर के अंतिम साल में चयनकर्ताओं की तरफ से अच्छा व्यवहार नहीं करने का किया दावा। भारतीय टीम के ऑलराउंडर खिलाड़ी रह चुके युवराज सिंह ने टीम के बर्ताव को लेकर कई बातों का खुलासा किया है। 2011 विश्व कप के man of the match series रह चुके युवराज सिंह ने बताया कि करियर के अंतिम सालों में चयनकर्ताओं ने उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया था। वेस्टइंडीज के खिलाफ 2017 में इंडिया के लिए खेलने वाले युवराज ने खुलासा किया है कि लंबी बीमारी से निकलने के बाद उन्होंने वापसी की तो कप्तान कोहली ने उनका बहुत समर्थन किया था, लेकिन वो एम एस धोनी ही थे जिन्होंने बोला था कि दो हज़ार उन्नीस विश्व कप के लिए चयनकर्ता उनकी तरफ नहीं देख रहे हैं। धोनी ही थे जिन्होंने दो हज़ार उन्नीस विश्व कप के बारे में मुझे अच्छी तस्वीर दिखाई थी। चयनकर्ता अपनी तरफ नहीं देख रहे हैं। उन्होंने मुझे यह बताया कि वो जितना कर सकते थे उतना उन्होंने किया। हालांकि वो इस बात से नाखुश दिखे कि उनके आखिरी दिनों में चयनकर्ताओं की तरफ से सही तरीके से बर्ताव नहीं किया गया। कोविड नाइन्टीन के इस माहौल में भारत बना तीसरा सबसे ज्यादा प्रभावित देश। भारत में कोविड नाइन्टीन के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। हर दिन रिकॉर्ड तोड़ मामले दर्ज किए जा रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार भारत में कोविड नाइन्टीन के मामले लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है। स्वास्थ्य विभाग ने भी जो जानकारी साझा की उसके अनुसार सात अगस्त को बीस लाख के पार मामले पाए गए हैं। वहीं इससे ठीक होने वालों की संख्या भी तेरह लाख सत्तर हजार के पार पहुंच गई है। वहीं राज्य में केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो आंकड़ों में मिली जानकारी के अनुसार केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से रिपोर्ट में यह बताया गया है कि एक दिन में संक्रमण के छप्पन हजार दो सौ बयासी नए मामलों की पुष्टि की गई है। वहीं गुरुवार को कुल संक्रमितों की संख्या उन्नीस लाख चौसठ हजार पांच सौ छत्तीस पर पहुंच गई है। वहीं चौबीस घंटे में कुल नौ सौ चार लोगों की जान जा चुकी है, जिसमें जान गंवाने वालों की संख्या चालीस हजार छह सौ निन्यानवे पर पहुंच गई है। यह लगातार आठवां दिन है जब कोविड नाइन्टीन संक्रमण के पचास हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के अनुसार पांच अगस्त तक दो करोड़ इक्कीस लाख उनचास हजार तीन सौ इक्यावन नमूनों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से छह लाख चौसठ हजार नौ सौ उनचास नमूनों की जांच पांच अगस्त को ही की गई है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Sushant Singh Rajput के मामले में मुंबई पुलिस जानबूझकर Bihar पुलिस के मामले में मुश्किलें पैदा कर रही थी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।